IND versus NED India versus Netherland ICC men's T twenty world cup का मैच नंबर तेईस। और गाइज ये वाला वर्ल्ड कप गाइज अपन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा जा रहा है गाइज, ट्रूली कह रहा हूँ, मेरी भी बहुत अच्छी विनिंग हो रही है और मैं होप करता हूँ आप लोगों की भी बहुत अच्छी विनिंग हो रही होगी। और बट गाइज आप एक काम छोटा सा जरूर करना, अगर आपको सही में विनिंग करनी है ना तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे टॉस के बाद फाइनल टीम शेयर करता हूँ और वहां पे जाके आप मेरी विनिंग्स देख सकते हैं कि कितनी अच्छी विनिंग हो रही है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में गाइस टेलीग्राम चैनल का लिंक है at the rate S E S official के नाम से, आपको क्लियर दिख जाएगा at the rate S E S official link है, उस पर क्लिक करके आप टेलीग्राम पे आ जाना। कई लोगों के शिकायत आती है कि भाई लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहे, तो वो सिंपली टेलीग्राम पे जाके सर्च करना at the rate S C S official, आप ज्वाइन हो जाओगे। अब गाइस अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि India की क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी, क्या नीदरलैंड की प्लेइंग इलेवन इस वाले मैच में रहने वाली है और गाइस क्या वेन्यू स्टैट्स रहने वाले हैं, कैसे आप इस वाले मैच की ग्रैंड लीग को विन कर सकते हैं, कौन से वो तीन डिफरेंशियल प्लेयर होंगे जो आपको इस वाले मैच में विन करा के देने वाले हैं, क्या मेरी फाइनल टीम रहेगी, क्या रिकॉर्ड्स होने वाले हैं, सब चीजें गाइज अपन बारीकी से एनालिसिस करेंगे। तो गाइज आप सभी भाइयों का मैं Sure Expert Support फैमिली में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आप लोगों से गाइज मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना, ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और साथ में गाइज इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे रहेगा और गिव अवे का रूल बिल्कुल सिंपल है, वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखना है। इसी वीडियो के बीच में इसी मैच से रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा, उसका आंसर comment सेक्शन में जाके देना है। अगर आपका आंसर सही है प्राइज मिल जाएगा, बट कंडीशन है वीडियो पे लाइक होना चाहिए और वीडियो को लास्ट तक देखना जरूरी है। तो IND versus NED twenty third ICC men's T twenty world cup का मैच खेला जाएगा guys Sydney cricket ground Sydney में। और अगर यहाँ के गाइस मैं पिच रिपोर्ट की बात करूं तो यहाँ का पिच है ना काफी हद तक फ्लैट है, बैट्समैन को काफी अच्छी मदद मिलने वाली है और जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा स्पिनर्स को यहाँ पे एडवांटेज मिलने वाला है। इसके अलावा गाइस यहाँ के अगर टी ट्वेंटी स्टैट्स की बात करें तो टोटल ग्यारह मैच गाइस इस वाले ग्राउंड पे खेले गए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने छह, सेकंड ने पांच और एवरेज स्कोर वन सेवेंटी वन। अब देखिए India के सामने जो अपोनेंट है ना वो काफी वीक है, तो अगर India पहले बैट करता है ना तो आप एक सौ अस्सी प्लस का स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हो, बट अगर नीदरलैंड पहले बैट करता है तो मेरे को लगता नहीं है इतना बड़ा स्कोर बनेगा। तो आपको India को ध्यान में रखकर ही टीम बनानी है। नीदरलैंड की ज्यादा से ज्यादा चार से पांच प्लेयर अपन रखेंगे, वो कौन से प्लेयर है वो मैं आपको अभी बता दूंगा और टॉस के अकॉर्डिंग अपन टीम बनाएंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। स्कोरिंग पैटर्न देखिए गाइस, हर तरह का स्कोर यहाँ पे बनता है, एक सौ नब्बे से ज्यादा भी यहाँ पे चार बार बना है। तो ऑस्ट्रेलिया के गाइस कुछ ही ग्राउंड होते हैं जहां पे इतना बड़ा स्कोर बनता है। तो काफी अच्छा पिच है गाइस, बैटिंग के प्रोस्पेक्ट से बड़ा स्कोर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट India पहले बैट करेगा तो चांसेस थोड़े ज्यादा है। और गाइस एक काम जरूर से कर लेना गाइस, बहुत से भाइयों को दिक्कत आती है कि भाई आपका लिंक वर्क नहीं करता, तो डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में गाइस टेलीग्राम चैनल का लिंक है, at the rate S C S official के नाम से लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना है। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली गाइस टेलीग्राम पे जाना, ऊपर सर्च का टैब है उस पर क्लिक करके लिखना है at the rate S E S O double F, O double F तक भी लिख दोगे ना आपको मेरा Sure Expert Support के नाम से चैनल दिखेगा, उस पर क्लिक करके ज्वाइन हो जाना है। हर मैच की फ्री टीम वहां मिलती है, टॉस के बाद का अपडेट मिलता है, गिव अवेज मिलता है, जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब गाइस यहाँ के अगर मैं वेन्यू स्टैट्स की बात करूं तो दो ही मैच गाइस अभी यहाँ पे रिसेंटली खेले गए। तेरह फरवरी को मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के बीच, उस वाले मैच में एक सौ चौसठ बनाए थे और श्रीलंका ने भी एक सौ चौसठ ही बनाए और मैच सुपर ओवर में जाके ऑस्ट्रेलिया ने उस मैच को जीता। और उस वाले मैच में आप देखिए फास्ट बॉलर्स को नौ विकेट, स्पिनर्स को चार विकेट। तो ऑस्ट्रेलिया के पिच पे गए देखिए फास्ट बॉलर्स को तो मदद मिलेगी ही मिलेगी, स्पिनर्स के लिए भी एडवांटेज इस वाले पिच पे तो है कम से कम, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बाईस अक्टूबर को मैच हुआ न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच। न्यूजीलैंड ने पहले बैट करके दो सौ बनाए और ऑस्ट्रेलिया एक सौ ग्यारह पे ही ऑल आउट हो गया। और उस वाले मैच में देखिए पेसर्स को आठ विकेट, स्पिनर्स को पांच विकेट। तो कहीं ना कहीं गाइस पहले बैटिंग करने वाले को थोड़ी मदद ज्यादा रहती है पिच से, और इसके अलावा स्पिनर्स को एडवांटेज मिलता है सेकंड इनिंग में ज्यादा कंपेयर टू फर्स्ट इनिंग के, ठीक है। तो दो तीन स्पिनर आपको इस वाले मैच के लिए मैं बता दूंगा, उनको आप रख लेना, आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। गाइस एक चीज बताओ, आप My11Circle एप्लीकेशन पे खेलना स्टार्ट क्यों नहीं कर रहे? सबसे बढ़िया एप्लीकेशन है गाइस, मेरा फुल इन्वेस्टमेंट यहीं रहता है इस वाले वर्ल्ड कप में। और आप मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे ना, जिसका डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में पहले नंबर का लिंक है, पहले नंबर का, क्लिक करके जैसे ही आप डाउनलोड करोगे पंद्रह सौ रुपए का गाइस आपको यहाँ पे फ्री बोनस मिलेगा। दूसरी चीज, यहाँ पे गाइस अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो ना, ग्रैंड लीग तो देखिए आप मोस्टली लोग खेलते होंगे, बट यहाँ पे अगर आप खेलोगे ना और रैंक वन पे आओगे तो विनिंग अमाउंट के साथ आपको मिलेगी महिंद्रा थार एसयूवी। और बहुत से भाई विन कर चुके वर्ल्ड कप में, और बहुत से भाई अब विन करने वाले हैं, तो शायद उसमें आपका भी नंबर हो। तीसरी चीज गाइस, यहाँ पे खेलने का सबसे बड़ा रीजन बताता हूँ कि यहाँ पे गाइस आप है ना जो चाहे बैट्समैन रख सकते हो, जो चाहे ऑलराउंडर, जो चाहे बॉलर, यहाँ पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आपकी इच्छा हो जैसे टीम बनाओ। Competition compare to other app से कम है, इजीली विनिंग हो सकती है। अगर आप लॉजिक से यहाँ पे खेलोगे तो इजीली आप विनिंग कर पाओगे। सात आठ लाख लोगों के बीच ही खेलना होता है, तो गाइस मेरे हिसाब से तो इससे बढ़िया ऐप नहीं है खेलने के लिए। तो अपना माइंड सेट बनाइए, यहाँ पे खेलिए, पूरी ट्रस्टेबल है, जरूर से गाइस आपको खेलना है। और जब गाइस यहाँ पे आप फर्स्ट डिपॉजिट करने जाओ ना, अपना पहला डिपॉजिट, तो कोड यूज करना ई एक्स पी दो हजार बाईस। ये कोड डालने से अगर आपने एक लाख रुपए का डिपॉजिट किया तो आपको एक लाख बीस हजार मिलेंगे। बीस हजार बिल्कुल फ्री में आ गए। क्यों? क्योंकि आपने ई एक्स पी दो हजार बाईस कोड यूज किया था।
इसलिए गाइस सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है यहाँ पे खेलिए, इसकी टीम मैं आपको शेयर करूंगा, ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट रखिए। बट इस एप्लीकेशन पे गाइस थोड़ा सा है ना वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब India की गाइस क्या प्लेइंग इलेवन इस वाले मैच में रहने वाली है उसके बारे में अपन यहाँ पे बात करते हैं, बहुत ध्यान से आपको देखना है। तो IND vs NED की प्लेइंग इलेवन अपन देखते हैं। यहाँ पे लोकेश राहुल, रोहित शर्मा गाइस ओपनिंग पे आने वाले हैं। India का रन मशीन विराट कोहली नंबर तीन पोजीशन पे आएंगे। नंबर चार पे सूर्य कुमार यादव आपको खेलते हुए दिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे अक्षर पटेल को देखिए लास्ट मैच में ऊपर रोटेट किया गया था, बट मुझे लग रहा है इस वाले मैच में हार्दिक पांड्या ही ऊपर आएंगे और उसके बाद दिनेश कार्तिक और उसके बाद अक्षर पटेल आएंगे। तो अक्षर पटेल को उस टाइम सिचुएशन को ध्यान में रखकर ऊपर भेजा गया था, बट मुझे लगता है इस वाले मैच में सबसे पहले हार्दिक पांड्या, फिर दिनेश कार्तिक, फिर अक्षर पटेल, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे रविचंद्रन अश्विन की जगह मुझे लग रहा है इस वाले मैच में चहल को मौका मिल सकता है, तो यहाँ पे एक बदलाव हो सकता है, यजवेंद्र चहल आ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी, अर्शदीप सिंह। तो ये India की प्लेइंग इलेवन है, इसमें से अपने को सात प्लेयर आज के मैच के लिए रखने हैं। कौन से प्लेयर है मैं अभी आपको आगे बता दूंगा, सब आपका क्लियर हो जाएगा। नीदरलैंड की तरफ से बात करूं तो मैक्स आउट, विक्रमजीत सिंह इस ओपनिंग पे आएंगे। इसके बाद Bas de Leede, Colin Ackermann, Tom Cooper middle order में खेलेंगे। इसके बाद Scott Edwards, Tim Pringle, Logan van Beek, Shiraz Ahmed, Fred Klaassen और पॉल वैन मकरीन। यहां पे कुछ भी चेंज होता है प्लेइंग इलेवन में, कोई भी इंजरी की न्यूज आती है, कुछ भी अपडेट आता है, तो at the rate S E S O double F ये मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, डिस्क्रिप्शन में comment पे ज्वाइन करना, वर्क ना करे तो सर्च कर लेना इस नाम से, आपको दिख जाएगा टेलीग्राम पर, जरूर से ज्वाइन कर लेना। मैं सभी भाइयों को कह रहा हूं जो भी अभी वीडियो देख रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको विनिंग करनी है तो। अब गाइस सबसे पहले अपन यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में चलते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में अगर अपन देखेंगे तो India की तरफ से आपको सबसे पहला नाम नजर आएगा दिनेश कार्तिक का। दिनेश कार्तिक देखिए रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे ना चार मैचों से, तो थोड़ा सा फॉर्म के साथ स्ट्रगल कर रहे हैं। और गाइस मुझे लग नहीं रहा दिनेश कार्तिक की आज बैटिंग आएगी। अगर India पहले बैट करता है तो थोड़े chance है, सेकंड इनिंग में तो बहुत कम है। तो मुझे नहीं लगता दिनेश कार्तिक को आज आपको एसएल में रखना चाहिए, जीएल में आप ट्राई कर सकते हो, एसएल के लिए थोड़ा रिस्की है। नीदरलैंड की तरफ से स्कॉट एडवर्ड्स की मैं बात करूं, इक्कीस का एवरेज है, लास्ट पांच मैचों में आप देखिए सोलह, इक्कीस, एक, सोलह। तो मेरे हिसाब से दिनेश कार्तिक के कंपैरिजन में स्कॉट एडवर्ड्स की एक तो बैटिंग आने की चांसेज भी ज्यादा है और दूसरा आपको ज्यादा पॉइंट भी दे सकता है। तो एडवर्ड्स मेरे हिसाब से ज्यादा बेस्ट चॉइस है कंपेयर टू दिनेश कार्तिक के इस वाले मैच में, ठीक है गाइस। India की बैटिंग सेक्शन की गाइस यहां पे मैं बात करूं तो देखिए India के चार बैट्समैन है, ठीक है। अब लास्ट मैच में कौन फेल्ड हुआ था? रोहित शर्मा फेल्ड हुए थे और लोकेश राहुल फेल्ड हुए थे।
मुझे लग रहा है इस वाले मैच में ये दोनों कमबैक करने वाले हैं और ज्यादा से ज्यादा रन बनाने वाले हैं। तो रोहित शर्मा और केएल राहुल दोनों आज के मैच के मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, इनको जरूर रखना है। रोहित शर्मा इस वेन्यू पर दो मैच खेला है, 75 रन बनाए, लास्ट चार मैचों से चार पंद्रह तीन जीरो, तो फॉर्म थोड़ी खराब है बट इस वाले मैच में कमबैक करने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे केएल राहुल की बात करूं, लास्ट मैच में गाइस फेल्ड हुआ था, बट उससे पहले आप देखिए चार मैचों में चार हाफ सेंचुरी है, तो बहुत ही जबरदस्त प्लेयर है। लास्ट मैच काफी प्रेशर वाला मैच था इसलिए जल्दी आउट हो गया, बट रोहित शर्मा, लोकेश राहुल मेरे हिसाब से तो आज के मैच के लिए फेवरेट रहेंगे। विराट कोहली की तो गाइस मैं क्या ही बात करूं, मैं क्या पूरी दुनिया विराट कोहली की बात कर रही है। और जो भाई कल तक विराट कोहली की बुराई कर रहे थे, क्यों? क्योंकि थोड़े मैच में रन नहीं बनाया, आज वो इसकी बड़ाई कर रहे हैं। तो गाइस हीरा हीरा ही होता है और ये साबित कर दिया विराट कोहली ने India पाकिस्तान के मैच में। ट्रूली सैल्यूट गाइस। और वेन्यू में देखिए गाइस, इस वेन्यू पर चार मैच में 79 रन की एवरेज से 236 रन बनाए, तो बहुत डेंजरस है। और सूर्य कुमार यादव 360 डिग्री प्लेयर, इकतालीस का एवरेज है। तो गाइस मेरे हिसाब से तो है ना <clears throat> सबसे बेस्ट वे बताओगे आपको, चारों को ही पिक कर लो आज के मैच के लिए। तो रोहित शर्मा, राहुल, सूर्य कुमार और विराट कोहली। अगर India पहले बैट करेगा ना तो ये चारों बहुत अच्छा करने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अगर सेकंड इनिंग में India बैट करने आएगा उस केस में फिर भी आप चाहो तो सूर्य कुमार को ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि थोड़ा लोअर डाउन आएगा। बाकी फर्स्ट इनिंग में तो चारों ही इंपॉर्टेंट है, जरूर से आपको रख लेना है। फिर से आपको बोल रहा हूं। नीदरलैंड की बैटिंग सेक्शन देखिए, ध्यान से देख लेना। और गाइस वीडियो पे लाइक कर दो गाइस, ट्रूली बहुत अच्छा लगता है अगर आप एक लाइक मुझे दोगे, मुझे काफी अच्छा लगेगा, मैं थोड़ा मोटिवेट हूंगा। तो प्लीज वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भाई के लिए। नीदरलैंड की बैटिंग सेक्शन में पहला नाम है मैक्स आउट, जो कि ओपनिंग पे आएगा और आप कह सकते हैं इनकी टीम का सबसे भरोसेमंद बैट्समैन है जो अच्छी बैटिंग करता है। और लास्ट चार मैचों में देखिए इकहत्तर पैंतीस तेईस, टी ट्वेंटी में एवरेज आप देखिए इकतीस का। विक्रमजीत सिंह की बात करूं, देखिए टी ट्वेंटी में केवल ग्यारह का एवरेज है और सामने होंगे अर्शदीप सिंह, मोहम्मद शमी, जबर भुवनेश्वर कुमार। तो बड़ा मुश्किल है विक्रमजीत सिंह के लिए उनके सामने टिकना क्योंकि बहुत जबरदस्त स्विंग होके बॉल आएगी। फिर भी आप रख सकते हो तो टोटली ग्रैंड लीग का प्लेयर है क्योंकि एक मैच में उनतालीस बनाए थे, वहां अच्छी बैटिंग करी थी। तो ये गाइस देखिए बहुत तेज बैटिंग करता है, अगर बल्ले पे बॉल चढ़ गई तो ठीक है, अदरवाइज आउट हो जाएगा। ठीक है, टॉम कूपर नंबर पांच पे आएगा, चौबीस का एवरेज है, लास्ट चार मैच में जीरो सोलह छह आठ। तो यहाँ पे तो गाइस मेरे हिसाब से एक ही बैट्समैन मुझे लग रहा है पिक करने लायक है, वो है मैक्स आउट, जिसके साथ आप जा सकते हैं। बाकी इनके दो ऑलराउंडर है उनको आप रख लेना और एक बॉलर है उनको आप रख लेना, मैं अभी बता दूंगा वो कौन है। ठीक है, उसके लिए आप वीडियो के साथ बने रहना।
India के ऑलराउंडर्स में देखिए दो नाम आता है, पहला नाम है हार्दिक पांड्या, दूसरा नाम है अक्षर पटेल। अक्षर पटेल मुझे लग रहा है इस वाले मैच में अच्छा कर सकता है, एक से दो विकेट निकाल के दे सकता है। टर्निंग पिच है और वहां पे गाइस ये दिक्कतें पैदा कर सकता है नीदरलैंड के बॉलर बैट्समैनों को, तो अक्षर पटेल एक बढ़िया चॉइस है। हार्दिक पांड्या तो देखिए हमेशा से अच्छा रहा है, बैटिंग भी करता है, बॉलिंग भी करता है, पर जब मैच ऐसा होता है ना जहां पे प्रेशर सिचुएशन होती है, जहां पे बहुत ही बड़ा मैच होता है, वहां पे India के दो प्लेयर उभर के आते हैं, एक तो हार्दिक पांड्या और एक विराट कोहली। तो हो सकता है इस वाले मैच में उस तरीके की परफॉर्मेंस ना आए क्योंकि लास्ट मैच में खेला है, तो आप हार्दिक पांड्या को जरूर रख सकते हो अपनी टीम में, कोई डाउट नहीं है, बट कप्तान और वाइस कप्तान सोच समझ के बनाना, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। नीदरलैंड के ऑलराउंडर्स को गाइस बहुत ध्यान से देख लेना क्योंकि इनके ऑलराउंडर्स से ही दो प्लेयर पिक होने वाले हैं आज के मैच के लिए। सबसे पहला नाम है बास डी लीडे, फास्ट बॉलर है, नंबर तीन पे गाइस बैटिंग भी करता है। और अगर आप लास्ट तीन मैच देखोगे ना, तीन दो पांच दो सात, सात विकेट ले, ले जा चुका लास्ट तीन मैचों में। तो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर आप कह सकते हैं इस वाली टीम का, तो इसको तो आपको रखना ही रखना है। और एवरेज भी आप देखिए लगभग बत्तीस का है। लोगान वैन बीक की बात करूं जो कि फास्ट बॉलर है, लास्ट मैच में एक विकेट लिया था। और कोलिन अकरमैन गाइस मेरे हिसाब से इनका बहुत ही अच्छा प्लेयर है, टीम का स्पिनर है, नंबर चार पे खेलेगा और लास्ट मैच पे बासठ रन बना के थोड़ी सी फॉर्म भी आई है। तो यहाँ पे दो प्लेयर मेरे हिसाब से फेवरेट है नीदरलैंड के तरफ से गाइस, ध्यान से देख लेना। एक तो बास डी लीडे, ये मेरे हिसाब से बढ़िया कर सकता है, और दूसरा प्लेयर जो है वो है कोलिन अकरमैन। ये दो प्लेयर्स के साथ आप डेफिनेटली जा सकते हो। और अगर आपको मैक्स आउट को नहीं रखना है, आपको लगता है बैटिंग से ज्यादा अच्छा नहीं करेगा, तो आप तीनों ही ऑलराउंडर्स को रख लो इनके, लोगान वैन बिक को भी अपनी टीम में ले आओ। तो ये तीनों के तीनों आपको बैटिंग भी करके देंगे, बॉलिंग भी करके देंगे। सबसे सेफ चॉइस है आज के मैच के लिए, ठीक है, लीडे, बिक और अकरमैन, ठीक है गाइस। अब लास्ट मोमेंट पे गाइस मैं किसको रखूंगा अपनी टीम में, वो मैं गाइस टॉस के बाद डिसाइड करूंगा। तो उसके लिए आप टेलीग्राम पे ज्वाइन रहना, एट द रेट यहाँ पे गाइस मैं आपको बता देता हूं एक बार, at the rate S E S O double F, S E S O double F at the rate. ये सिंपली आप टेलीग्राम पे सर्च करना, लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में comment पे, या फिर सर्च कर लेना, लिंक वर्क ना करे पर ज्वाइन कर लेना। टॉस के बाद मैं आपको बता दूंगा फाइनली किसको रखना है। India की बॉलिंग सेक्शन देखिए सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा आज के मैच के लिए, ज्यादा से ज्यादा पॉइंट मिलने वाले हैं। और अगर India आज पहले बॉल कराता है तो कप्तान भी यहीं से ही बनने वाला है। सबसे पहला नाम है अर्शदीप सिंह का, इतनी जबरदस्त बॉलर बन गया है गाइस ये India का, मतलब क्या जबरदस्त तरीके से बॉलिंग करा रहा है, पाकिस्तान वालों को हैरान करके रख दिया। जो शाहीन अफरीदी की बातें कर रहे थे कल तक, वो आज अर्शदीप की कर रहे हैं। और लेफ्ट साइड से बॉलिंग कराता है और लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसके अलावा यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार और मोहम्मद शमी दोनों के दोनों मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के मैच के लिए, दोनों अच्छे विकेट्स निकाल के दे सकते हैं। तो India के तीन बॉलर्स के साथ आप बिल्कुल जा सकते हो आज के मैच में, अर्शदीप, भुवनेश्वर कुमार और शमी, तीनों के तीनों काफी इंपॉर्टेंट है। अश्विन देखिए अगर अब खेलता है अच्छी बात है, बट उतना इफेक्टिव लग नहीं रहा। हो सकता है आज के मैच में आपको चहल भी खेलता हुआ दिखे। तो यहाँ पर एक चेंज गाइस India की तरफ से आज के मैच में आपको देखने को मिल सकता है कि यजवेंद्र चहल खेल सकते हैं अश्विन की जगह, ये एक रिप्लेसमेंट हो सकता है। तो इसका मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा। नीदरलैंड की बॉलिंग में देखिए इनके चार बॉलर है। अब चार बॉलर्स में सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर पता है कौन है इनका? पॉल वैन मिकरेन। अगर विकेट्स जाते हैं ना तो इसको chance ज्यादा है विकेट्स मिलने का। फास्ट बॉलर है, स्टार्टिंग ओवर्स में विकेट निकाल के दे सकता है और अच्छी बॉलिंग करा रहा है। आप देखिए लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट है, तो डेफिनेटली मिकरीन मेरे हिसाब से एक बढ़िया चॉइस हो सकता है अगर आप रखना चाहो। टिम प्रिंगल टीम का स्पिनर है, टोटली ग्रैंड लीग का प्लेयर है। फ्रीड क्लेसन भी गई उतनी अच्छी बॉलिंग करा नहीं रहा, टीम का फास्ट बॉलर है, लास्ट तीन मैचों में दो विकेट। और शिराज अहमद गई हो सकता है आज के मैच ना खेले क्योंकि आर मर्व गाइज हो सकता है वो इंजर्ड से अगर फिट हो गए तो उनकी जगह वो खेल सकता है, बाकी इसके chance थोड़े से कम है। तो यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में एक ही बढ़िया चॉइस है, वो है पॉल वैन मैक्रेन। और अगर आपको दूसरा रखना है तो फ्रीड क्लेसन के साथ जा सकते हैं, ये भी ठीक ठाक बॉलिंग करा लेता है। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आती है कि आज के मैच में India की साइड से कौन कितने ओवर कराएगा और नीदरलैंड की साइड से कौन कितने ओवर कराएगा, क्योंकि जो सबसे ज्यादा बॉलें मिलेगी उसको विकेट भी ज्यादा मिलने के चांसेस है। तो India की तरफ से देखिए भुवनेश्वर कुमार स्टार्टिंग में मेरे हिसाब से पावर प्ले के टाइम में ही तीन ओवर अपने कंप्लीट कर सकते हैं। अर्शदीप सिंह पूरे चार ओवर कराएगा, शमी पूरे चार ओवर कराएगा। और आज के मैच में मुझे लग रहा है हार्दिक पांड्या की जगह अक्षर पटेल को ज्यादा बॉलिंग मिल सकती है। अगर टीम चाहेगी आगे के मैचों के ध्यान में रखकर अक्षर पटेल से ज्यादा बॉलिंग करा सकती है, चहल से ज्यादा बॉलिंग करा सकती है। हार्दिक पांड्या को थोड़ा सा रेस्ट देके एक दो ओवर भी कराए जा सकते हैं, तो थोड़े हार्दिक पांड्या के ओवर्स कर सकते हैं। बाकी डेथ में देखिए अर्शदीप अपने दो ओवर्स कराएंगे, शमी अपने दो ओवर्स कराएंगे और भुवनेश्वर कुमार एक। तो यहाँ पे तीन बॉलर तो बहुत इंपॉर्टेंट है आज के लिए, भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप और शमी, जो कि अपने कंप्लीट ओवर भी करेंगे और डेथ में भी आएंगे, तो ये इंपॉर्टेंट साइड है। बाकी के जो ओवर बचेंगे वो अक्षर पटेल, चहल, अश्विन में से जो खेलेगा वो और हार्दिक पांड्या में बटने वाले हैं। नीदरलैंड की तरफ से फ्रीड क्लेसन और पॉल वैन मैक्रीन, ये दो बॉलर ऐसे हैं जो पूरे चार चार ओवर अपने कंप्लीट करने वाले हैं। इसके अलावा बास डी लीडे को भी अपने पूरे ओवर मिलेंगे और लोगन वन बिक को भी, और बाकी के जो ओवर्स बचेंगे वो बटेंगे गाइस इनमें। तो यहाँ पे दो बॉलर इंपॉर्टेंट है, क्लेसन और मैक्रीन, और तीसरा जो है वो है डी लीडे, जो अच्छा कर सकता है आज के मैच के लिए। जीएल के गाइस आज के मैच के पंट प्लेयर कौन कौन से हैं ग्रैंड लीग के लिए? जो आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो पंट प्लेयर कौन कौन हो सकते हैं? राहुल हो सकता है, अर्शदीप सिंह हो सकता है, Colin Ackermann, Paul van Meekeren और भुवनेश्वर कुमार। ये पांच प्लेयर है जो पंट बन सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए। केएल राहुल आज के मैच में अच्छा कर सकता है, अर्शदीप भी अच्छा कर सकता है, भुवनेश्वर कुमार, मैक्रीन और अकरमैन। तो इन पे थोड़ा सा आपको फोकस करना है अपनी ग्रैंड लीग की टीम बनाते टाइम।
अब देखिए India की साइड से कुछ प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, हो सकता है इनमें से किसी को मौका मिल जाए। बाकी वर्ल्ड कप में गाइस ज्यादा चेंजेस की उम्मीद मत करना। यहाँ पे गाइस जो भी टीमें चेंजेस करती है ना, वो यही ध्यान में रखती है कि वर्ल्ड कप में अच्छी प्लेइंग इलेवन होते हैं। तो अब वर्ल्ड कप स्टार्ट हो चुका है तो यहाँ चेंजेस करोगे तो आप गलत कर रहे हो। देखिए ये ये प्लेयर है, हर्षल पटेल को हो सकता है मौका मिले, एक chance है। चहल को मुझे बहुत ज्यादा हाई chance लग रहा है खिलाने के, चहल खेल सकता है गाइस आज का मैच, बाकी और कोई मुझे यहाँ पे एक्सपेक्टेशन नहीं है। नीदरलैंड की तरफ से भी कुछ प्लेयर है जो गक्टन गाइस अगर खेलेगा तो एक बढ़िया फास्ट बॉलर है, इस पे आपको नजर बना के रखनी है थोड़ी सी। एक आर मर्व खेल सकता है, और सिराज की, की उसकी जगह पे खेल रहा है मर्व के रिप्लेसमेंट में, क्योंकि ये थोड़ा इंजर्ड है, बट ये खेल सकता है, तो अगर खेलेगा तो एक बढ़िया चॉइस है। अब कप्तान और वाइस कप्तान की चॉइस आ गई। फाइनल टीम गाइज मैं दिखाने वाला हूं। उससे पहले गाइज इस वाले मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आ गया, जो कि वर्ल्ड कप के हर मैच में हुआ। गाइज इस वाले मैच में IND vs NED के मैच में कौन सा बॉलर है जो सबसे ज्यादा विकेट्स लेने वाला है, जिसमें India की तरफ से भी बताना है और नीदरलैंड की तरफ से भी नाम बताना है। मतलब दोनों टीमों की तरफ से आपको एक एक बॉलर का नाम बताना है जो सबसे ज्यादा विकेट्स आज के मैच में लेने वाला है। आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। आंसर देते समय तीन चीजों का ध्यान रखना है, वीडियो पे लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और टेलीग्राम को गाइज आप डेफिनेटली ज्वाइन करो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है at the rate S E S official के नाम से। वर्क करता है अच्छी बात है, वर्क ना करे सर्च कर लेना, सिंपल ही टेलीग्राम पे जाके बस जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब गाइस फाइनल टीम डिस्कस करने जा रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टीम है, ध्यान से देख लेना, लॉजिक भी आपको बताऊंगा क्यों और मैंने इन प्लेयर्स को अपनी टीम में क्यों दिया। फिर इसके बाद कप्तान वाइस कप्तान पे बात करें। सबसे पहले विकेट कीपर में स्कॉट एडवर्ड्स को गाइस मैंने यहाँ पे रखा है, सबसे बेस्ट चॉइस है, क्योंकि दिनेश कार्तिक की मुझे लगता है ज्यादा बैटिंग आएगी नहीं, चांसेस थोड़े कम है, तो लेने का बेनिफिट नहीं है। अगर आपको रखना है ग्रैंड लीग में रख सकते हो। India के ऊपर के चारों बैट्समैन ही गाइस मैंने रख लिया आज के मैच के लिए, क्योंकि देखिए कौन सा बैट्समैन चल जाए कुछ नहीं कह सकते, बट जो भी चलेगा लंबा स्कोर करके जाएगा, तो ड्रॉप करने की अपन रिस्क ले नहीं सकते। India का हिटमैन, India का रन मशीन, India का 360 डिग्री प्लेयर और लोकेश राहुल, ये चारों बैट्समैन को गाइस मैंने यहाँ पे रख लिया है। ठीक है, आपको कोई चेंज करना है मैक्स आउट को लेके आ सकते हो, एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जा सकते हो। हार्दिक पांड्या को यहाँ पे रखा है क्योंकि ये बॉलिंग का भी एडवांटेज देगा और बैटिंग भी कर सकता है अगर आती है तो। ठीक है, तो ये इसलिए यहाँ पे रखा है। कोलिन अकरमैन को रखा है, बास डी लीडे को रखा है। ये दोनों को रखने के पीछे रीजन है, बास डी लीडे अपने पूरे चार ओवर बॉलिंग करेगा और कोलिन अकरमैन बैटिंग अच्छी कर सकता है, क्योंकि मुझे लग रहा है इनका टॉप ऑर्डर जल्दी आउट हो सकता है, क्योंकि India की जो बॉलिंग स्ट्रेंथ है वो बहुत ही डेंजर है, तो इनका टॉप ऑर्डर जल्दी आउट हो सकता है, तो मिडिल ऑर्डर में अकरमैन एक अच्छे रन बना सकता है। यहाँ पे रखा है मोहम्मद शमी को, अर्शदीप सिंह को, जो अपने पूरे चार चार ओवर कंप्लीट करेंगे, डेथ में भी करेंगे और पावर प्ले में भी करेंगे। अब यहाँ पे आप एक लॉजिक काम में ले सकते हो। लॉजिक क्या है? देखिए गाइस, आज का मैच है ना, ज्यादा बड़ी टीम के साथ तो है नहीं India का। India के ऊपर ऑलरेडी चार बैट्समैन है, हो सकता है हार्दिक पांड्या को ज्यादा बैटिंग करने का मौका ही ना मिले, या हो सकता है India उनको ज्यादा बॉलिंग ही ना कराए, क्योंकि अब आने वाले टाइम पे बड़े मैच आने वाले हैं तो वहां के लिए रोक के रखे। इसलिए गाइस यहाँ पे आप हार्दिक पांड्या की जगह भुवनेश्वर कुमार को रख सकते हो, क्योंकि भुवनेश्वर कुमार अपने पूरे चार ओवर कराएगा, विकेट्स निकालने की चांसेस भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि पाकिस्तान के मैच में भी अच्छी लाइन लाइन पे बॉलिंग करा रहा था, तो भुवनेश्वर कुमार ज्यादा बढ़िया हो सकता है हार्दिक पांड्या के कंपैरिजन में। थोड़ा लॉजिक से गाइस आप यूटिलाइज करोगे तो बहुत अच्छा है भुवनेश्वर कुमार हार्दिक पांड्या की जगह, या फिर पॉल वैन मकरी। अब इस वाली टीम में देखिए थोड़ा सा मैं हार्दिक पांड्या पे क्वेश्चन मार्क हूं कि इसको मैं रखूं कि नहीं रखूं। प्लेयर बहुत क्लास है गाइस, मैं बुराई नहीं कर रहा, एक नंबर प्लेयर है, वर्ल्ड का सबसे टॉपेस्ट ऑलराउंडर है, बट सामने वाली टीम थोड़ी वीक है, तो हार्दिक पांड्या पे डिसीजन मैं आफ्टर टॉस लूंगा टेलीग्राम पे। तो उसके लिए आप टेलीग्राम पे ज्वाइन रहना, at the rate S E S S E S O double F, बस इतना सा डाल देना टेलीग्राम पे आप जाके ओ डबल एफ, आपको मेरा टेली Sure Expert Support के नाम से चैनल दिखेगा, उसको ज्वाइन कर लेना, या फिर लिंक से ज्वाइन हो जाना, डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक पर जरूर ज्वाइन करना, फाइनल का अपडेट मैं वहीं दूंगा, ठीक है गाइस। अब देखिए गाइस, ग्रैंड लीग तो मैं आपको पता ही है मैं My11Circle पे खेलता हूँ, क्योंकि महिंद्रा थार एसयूवी कार में जीत सकता हूँ। और यहाँ पे गाइस जो चाहे बैट्समैन जो चाहे बॉलर लेके टीम बना लो, ज्यादा लॉजिक नहीं है, एंट्री फीस वगैरह बहुत कम है, इजीली यहाँ पे टीम बनती है, कंपटीशन भी बहुत कम है। और My11Circle पे मैंने क्या टीम बनाई है, स्कॉट एडवर्ड्स को यहाँ पे रखा है, सूर्य कुमार यादव, के एल राहुल, रोहित शर्मा, यहाँ पे विक्रमजीत सिंह को रखा है। Vikramjit Singh totally grand league का प्लेयर है, अच्छा कर सकता है, क्योंकि ये प्लेयर ऐसा है गाइस, India का ही बैट्समैन है और अच्छा कर सकता है ये प्लेयर। इसके अलावा यहाँ पे अक्षर पटेल को रखा है, क्योंकि इस ये भी अच्छा कर सकता है, ग्रैंड लीग का एक बढ़िया प्लेयर है। तो दो चेंज ग्रैंड लीग में करे, विक्रमजीत सिंह को रखा है और अक्षर पटेल को रखा है। तो My11Circle ऐप का डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, पहले नंबर का जाके डाउनलोड करना, पंद्रह सौ रुपए का फ्री बोनस आपका वेट कर रहा है, और साथ में कंपटीशन वगैरह बहुत कम है। अगर आपका सही में अगर आपको विनिंग करनी है तो बहुत ही ट्रस्टेबल ऐप है। इसके अलावा गाइस एसयूवी कार आप जीत सकते हो। और एक काम जरूर करना गाइस, जब यहाँ पे फर्स्ट डिपॉजिट करने जाओ ना आप अपना पहला डिपॉजिट, तो ई एक्स पी दो हजार बाईस ये कोड जरूर डाल देना गाइस, जिससे आपको बेनिफिट होगा। जितना डिपॉजिट करोगे उसका ट्वेंटी परसेंट बढ़ के आएगा और वो कैश होगा ना कि बोनस। तो कुछ टाइम के लिए ये ऑफर है, जल्दी से जाके यूटिलाइज कर लेना। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आपको सही में फायदा उठाना है तो। अब कप्तान और वाइस कप्तान की चॉइस की बात कर लेते हैं गाइस।
कप्तान और वाइस कप्तान में देखिए आज के मैच के लिए मुझे लग रहा है रोहित शर्मा और के एल राहुल, ये दो मेरे को पंट प्लेयर लग रहे हैं आज के मैच के लिए। अगर India फर्स्ट बैट करता है, अगर India फर्स्ट बैट करता है तो के एल राहुल या रोहित शर्मा, और अगर India सेकंड इनिंग में बैट करता है, पहले बॉल करता है, तो बॉल करने की कंडीशन में अर्शदीप सिंह बढ़िया चॉइस हो सकते हैं कप्तान के लिए, या शमी को बना सकते हैं। बाकी इसमें से अपने को एक पिक करना है कप्तान और वाइस कप्तान, वो गाइस मैं आफ्टर टॉस अपने टेलीग्राम पे बताऊंगा। इसके लिए आप at the rate S E S O double F search कर लेना, टेलीग्राम पे जाके ज्वाइन हो जाना, वहां मैं अपडेट दे दूंगा। तो IND vs NED का गाइस मैच प्रीव्यू यहीं खत्म होता है और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। और गाइस आप लोगों का प्यार इस वर्ल्ड कप में बहुत ही अच्छा मिल, मिल रहा है और मेरी कोशिश रहती है गाइस आप लोगों को एक सही इन्फॉर्मेशन दूं जिससे आप लोगों का सही इन्फॉर्मेशन मिले और फिर आप खेलो। देखिए हारना जीतना गाइस लगा रहता है, बट अगर आप सही इन्फॉर्मेशन के साथ जाओगे, जैसे परीक्षा में गए जब आप पढ़ाई करते हो और परीक्षा में जाते हो तो पढ़ के जाते हो और फिर पेपर खराब हो जाए तो मन में फिर भी तसल्ली रहती है कि हाँ मैं पढ़ के गया था। तो वैसा ही गाइस सेम है, सारा कंटेंट आपको डिलीवर करता हूँ। एक लाइक करना गाइस भाई की मेहनत के लिए एक छोटा सा, भाई को बहुत अच्छा लगा होगा। तो गाइस मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था, और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का धन्यवाद। और मैंने गाइस आपको बोला यहाँ खेलो वहाँ खेलो, देखिए खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मेरा काम ऑफर्स को बताना है, फाइनल डिसीजन आपका ही होगा। तो जाइए वीडियो पे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है भाइयों। आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। और कुछ भी अपडेट आएगा गाइस वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, उसके लिए आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखना।